हेलो बच्चों, स्वागत है आपके और अपने यूट्यूब चैनल Kanhaiya classes पर। आज हम इस video में आपको बताएंगे कि आप anuwanshik kut ki paribhasha को कैसे लिखेंगे और इसकी विशेषताओं को कैसे लिखेंगे। तो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे anuwanshik kut. इसमें लिखेंगे anuwanshik kut डीएनए अणुओं में स्थित नाइट्रोजन क्षारकों का वह अनुक्रम है जिसमें प्रोटीन अणुओं के संश्लेषण के लिए संदेश निहित रहते हैं। ये है anuwanshik kut ki paribhasha. अब हेडिंग डालेंगे visheshtaen. इसमें नंबर एक लिखेंगे anuwanshik kut हमेशा ट्रिपलेट होता है, अर्थात तीन नाइट्रोजन बेस के समूह में रहता है। नंबर दो लिखेंगे बीस अमीनो अम्ल के लिए चौंसठ कूट होते हैं, अर्थात एक अमीनो अम्ल के लिए एक से अधिक कूट होते हैं। नंबर तीन लिखेंगे यह सभी जीवधारियों के लिए एक समान होता है। नंबर चार लिखेंगे anuwanshik kut कॉमा रहित अर्थात विराम चिन्ह रहित होता है। नंबर पाँच लिखेंगे कुछ अमीनो अम्ल एक से अधिक कोडानों द्वारा कोडित होते हैं। तो बच्चों, ये था anuwanshik kut ki paribhasha और उसकी visheshtaen. तो बच्चों, अगर मेरा video ये आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।